Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ.
शुभ शनिवार भी है और आज धन तंडुल तेरस भी है, धई तंडुल तेरस। इसके अलावा <coughs> इसके अलावा और भी छोटी मोटी चीजें हैं जो कत्तिक के महीने में चलती हैं। खास तौर से जो भिक्खु हैं वो अब तैयार हो होकर बाहर जाने चले हैं। उनका जो वत्सावास है, तीन महीने का जो स्टे है, वो इस अश्विन पूर्णिमा को एंड हो गया और कत्तिक का पूरे मास में वो भ्रमण की तैयारी करते हैं, निकल जाते हैं, निकलने शुरू होते हैं प्रचार के लिए, प्रसार के लिए, लोगों के मंगल के लिए। तो ये जो पूरा महीना चलता है अश्विन पूर्णमासी के बाद, जो कत्तिक का महीना है, ये बहुत ही ज्यादा ऊर्जा से भरा हुआ और बहुत ही ज्यादा लोगों को <coughs> लोगों को खुशियों देने वाला महीना होता है पूरे साल में। और इसमें जो ये तेरहवां दिन है या तेरस है, ये तेरहवां दिन भी हो सकता है और ये तंडुल डे भी हो सकता है, दोनों दिन हो सकते हैं, पर दोनों दिन के मायने लगभग एक से अब हो गए हैं। तो शुभ शनिवार भी है, क्योंकि जो शनिवार होता है उस दिन हम इसको शुभ शनिवार के रूप में मनाते हैं। जो यहाँ पर नए लोग आए हैं वो जान लें कि भारत के अंदर जब इसका नाम भारत भी नहीं था, खास तौर से मगध वाले एरिया में जहां बुद्ध पैदा हुए, जहां बुद्ध से पहले हमारे समण लोग थे और कबीलों में रहा करते थे और समण संस्कृति वहीं से डेवलप होकर चारों तरफ फैली। तो उस समण संस्कृति में, समण संस्कृति में, समण कल्चर में हमारे जितने भी समण लोग थे, समणा और समणी, वो सारे के सारे सात दिन में एक बार अपना सारा काम छोड़ के या काम पूरे कर कर रेस्ट के लिए, आराम के लिए, या अपनी समस्याओं के समाधान के लिए, या एक दूसरे से मिलने के लिए, या कोई दुख दर्द के लिए, या कोई खुशी के लिए, वो आपस में सारे के सारे सन्निपात करते थे। सन्निपात बहुल। सन्निपात का मतलब है इकट्ठे होने की चर्या, सन्निकट होने की चर्या, निकट निकट होने की चर्या, पास पास आने की चर्या, यानी संग में बैठने की चर्या।
तो इस पूरे के पूरे सन्निकट चर्या को, सन्निचर्या को बाद में शनिचर कहा गया, शनिचर्या से शनिचर हो गया। और जब हमारा से शय में बदला तो ये जो हमारा अच्छा दिन था, इसको उन्होंने सन्निचर्या से शनिचर्या कर दिया और फिर इसको शनिचर कर दिया। बाद में इसमें वार जुड़ा तो शनिवार हो गया। और इसको शुभ दिन को, हमारे मिलने के दिन को मनुष्य दिन का करार देकर हमारे लोगों के दिमाग में बार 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 डाला गया। कुछ लोगों ने कहा भी होगा कि ये तो हमारा मिलने का दिन है, बहुत बढ़िया दिन है, शुभ शनिवार है, तो उनको कह दिया होगा कि हम शनिवार की बात नहीं कर रहे, हम शनिवार की बात कर रहे हैं। तुम्हारा शनिवार यहाँ कुछ नहीं है क्योंकि स की जगह श हो गया है, ये शनिवार है और ये मनुष्य दिन है, इस दिन घर से बाहर मत निकलना। हम अपनी जब चर्या करते थे तो अपने सत्तक डंडों को, सत्थक माने शस्त्र और दंडक माने डंडा, यानी कि बाला, भाला, बल्लम, बर्छी, कटार, तलवार, ये सब साथ रखते थे। वो लोहे की बनी होती थी, इसलिए हमारे दिमागों में ये डाला गया कि शनिवार के दिन में लोहा रखना भी अपशकुन है। अपशकुन का मतलब ये बहुत ज्यादा हमारे लिए नुकसानदायक है, तो नुकसान वाला काम क्यों करेंगे? तो लोगों की जानकारियां जैसे जैसे शनिवार से शनिवार पे चली गई, वैसे ही वो सत्थक दंड भी भूल गए, अपने हथियार भी भूल गए और उनको खुद खुद ही मनुष्य कहने लगे और लोहा दूर दूर कर दिया। तो लड़े काय से? अगर सामने दुश्मन हो तो पिटना ही पिटना है। जिसके पास डंडा नहीं होता अपनी सुरक्षा के लिए, उसकी तो पिटाई होनी होनी है। ये तो पूरी प्रकृति का नियम है। जानवर भी उस पर हमला करता है जिसके हाथ में डंडा नहीं होता, और जिसके हाथ में डंडा बल्लम हो, जानवर भी उससे बच के निकल जाता है। आदमी की तो विसात ही क्या है। इसलिए हमने अपना ऑफिशियल जो शस्त्र था, सत्थक दंड था, वो छोड़ दिया। और बुद्ध ने तो अपने भिक्खु संघ को भी ग्यारह प्रकार के हथियार दिए, सत्थक दंड दिए। विनय पिटक में लिखा हुआ है, कोई भिक्खु चाहे तो देख सकता है, पढ़ सकता है। पर आज तक भी भारत में ये जो नकली buddhist जो आए बाद में बने, बुद्ध के धमके खत्म होने के बाद में जो वमन buddhist बने, उन्होंने डंडे का, सत्थक दंड का जिक्र नहीं किया और हमको करुणा मैत्री बताते रहे और बुद्ध को कहते रहे करुणा मैत्री है, जबकि विनय पिटक में ग्यारह प्रकार का सत्थक दंड लिखा हुआ है, आदेश है बुद्ध का। तो कैसे buddhist भिक्षु हो भाई, तुम उनकी बात नहीं मानते, अपने बुद्ध की बात नहीं मानते, तो ग्यारह प्रकार के तुम्हारे डंडे हैं कहाँ, कहाँ तुम्हारे हथियार हैं? वो हथियार हैं, भारत में चलते हैं, मगर वो भगवा लोगों के हाथ में चले गए और उन लोगों ने अपना लिए। हमारे बुद्ध के हथियार हमारे ही लोगों के अगेंस्ट में और लोगों ने अपना लिए और हमारे लोगों ने छोड़ दिए। पर इसको कोई भी buddhist बोलता नहीं, क्योंकि उसके दिमाग में ये भर रखा है कि हमारे तो बुद्ध करुणा, मैत्री, मुदिता, भाईचारे, उपेक्षा और हाथ जोड़ने वाले और आँख बंद करने वाले हैं। ना तो वो हाथ जोड़ने वाले हैं, ना वो आँख बंद करने वाले हैं। ग्यारह प्रकार के हथियार देने वाले हैं भिक्षुओं के लिए। पर कोई पढ़े, कोई जाने, कोई तर्क करे, कोई वितर्क करे, कोई भिक्खु आए सामने तो बात ही बने। तो ये ऑफिशियल आपका अधिकार है कि आप सत्तक दंड रख सकते हो, शनिवार को आप इकट्ठे हो सकते हो, सम्मेलन कर सकते हो, मिल सकते हो। उसमें धारा 144 भी कहीं काम नहीं करेगी। जो बाबा साहब ने बाद में लॉ में बनाई है या जो आईपीसी में बनी हुई है धारा, वो भी कहीं काम नहीं करती, क्योंकि ये आपका धार्मिक कार्यक्रम है, ये आपका धर्म का कार्यक्रम है और धर्म के कार्यक्रम में हथियार वालों को सुरक्षा मिलती है। भारत के अंदर जो लोग अपने धर्म के साथ में अपने धर्म के सुरक्षा के हथियार रखते हैं, शस्त्र रखते हैं, उनको पुलिस भी प्रोटेक्शन देती है, उनको संविधान भी प्रोटेक्शन देता है। पर आप ऐसे अनोखे buddhist हो गए हो जो बुद्ध की बात नहीं मानते, तो पता नहीं किस किस की बात मानते हो। तो मानो भाई, उसी का आज नतीजा ये है कि हम इतने कमजोर हो गए, क्योंकि जो आदमी अपनी बंदूक रख देगा, अपना हथियार रख देगा, वो आधा वैसे रह जाता है। इसलिए सन्निपात बाहुल बहुत जरूरी है और सन्निपात बाहुल बिना सत्थक दंड के सोचा भी नहीं जा सकता। इसलिए सत्तक दंड की तैयारी की जाए और सत्तक दंड को ऑफिशियली अनाउंसमेंट के लिए गवर्नमेंट को लिखित में दे के और भिक्षु संघ को पास कराना चाहिए, जो buddhist संगठन है उनको पास कराना चाहिए और देश विदेश में पास कराना चाहिए, क्योंकि पूरी दुनिया में धम्म एक ही चलता है, अलग नहीं है। तो ये फायदा बड़ा होगा कि दोबारा से सन्निपात बाहुल सत्तक दंड के साथ होगा तो आधी बीमारी तो दूर वैसे ही हो जाएगी। जिन व्यक्तियों के समूह के पास में उनका सत्तक दंड रहता है, जानवर नहीं आते उनके पास, दूर रहते हैं जानवर, कह रहे डंडा है, क्योंकि आपको छूने की जरूरत नहीं है, डंडा आगे कर दो जानवर भाग जाएगा। तो कितनी बड़ी सुरक्षा जानवरों से है, तो जानवर से सुरक्षित होना चाहिए। गाय आ जाए, भैंस आ जाए, बकरी आ जाए, ऊंट आ जाए, बिना डंडे के कैसे करोगे? इसलिए बुद्ध की बात मानना चाहिए। दूसरा जो यहाँ एक कार्यक्रम लगातार चल रहा है, वो कार्यक्रम है भिक्षुओं का लगातार घर से बाहर निकलना, क्योंकि जो पिछली पूर्णमासी गई है तब से भिक्षुओं ने तीन महीने अपना अध्ययन करने के बाद में लगातार लगातार वो जा रहे हैं और पूरे महीने जाएंगे, तो इधर भी वो जा रहे हैं। और जो सबसे बड़ा खुशी का माहौल है इस पूरे नॉर्दर्न रीजन में, नॉर्दर्न रीजन में यानी कि जो ईस्ट से लेके और वेस्ट और नॉर्थ के बीच का जितना हिस्सा है ऊपर का सारा गर्म क्षेत्र है और पहाड़ी के नीचे का क्षेत्र है, वहां पर धई आया हुआ है। धई, धई माने होता है ग्रेन्स, यानी दाने। और धई किसके हैं, दाने किसके हैं? तंडुल के। तंडुल माने, अभी तो चावल शब्द पहले था नहीं, क्योंकि चावल शब्द अरब से आया हुआ है। तो चावल के यानी राइस के जो ग्रेन्स हैं, जो धई हैं, वो आए हुए हैं।
और वो फसल कट रही है, और फसल कट रही है तो वो सारे के सारे दही तंडुल के आ रहे हैं। और जो ये तेड़स है, यानी जो तेरहवां दिन है चंद्रमा के डाउन होने का, यानी चंद्रमा लगातार धीरे धीरे डाउन हो रहा है और तेरहवें दिन में डाउन होकर काला सा हो गया है और अगले दो दिन बाद अमावस आएगी, पूरी तरह से बंद हो जाएगा, फिर छोटा चांद निकलेगा जो पूर्णमासी तक पूरा बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ अंधेरा हो रहा है पर फसल आ रही है, फसल की बड़ी खुशी है। तो इस पूरे रीजन में इस दही की, यानी तंडुल दही की एक खुशी मनाई जा रही है जो आने वाला है। और लोग इस खुशी में जानते हैं कि अभी खाली फसल कट के आ रही है, तो फसल कटेगी तो चावल के दाने जब सूखेंगे तो उनको निकालना भी है, तो उनको भरना भी है, उनको इकट्ठा भी करना है। तो लोगों को कहा है कि भाई अपनी अपनी झाड़ू बना लो और झाड़ू ले आओ अपने साथ में, क्योंकि चारों तरफ फसल का एक ही टाइम है, तो फसल को कूट के अलग भी करना है और बिखरी हुई फसल को इकट्ठा करना है, तो हर एक घर में झाड़ू बनाई जा रही है। तो झाड़ू खरीदने का, झाड़ू रखने का हर एक घर में जो रिवाज है इसलिए है क्योंकि सारे के सारे लोग ही तो किसान थे, और जो किसान नहीं थे वो उसमें काम करना शुरू कर देते क्योंकि फसल सब आ रही है और फसल दूसरी बोनी भी है तो जल्दी से सूखे और काम हो जाए। तो उनको भरने के लिए मटके चाहिए, क्योंकि फसल फल को सुरक्षित रखने के लिए बोरे नहीं नहीं थे उस समय, और चादर बहुत महंगी हुआ करती थी क्योंकि चादर हाथ से बुनी जाती थी, कपड़ा हाथ से बुना जाता था, इसलिए चादर और चीवर बहुत प्रीशियस थे। तो चावलों को रखें काय में, अगर बंद करके नहीं रहेंगे तो चूहे खा जाएंगे, तो चूहे खा जाएंगे तो सांप आ जाएंगे, चूहों खाने के लिए एक आफत और है। तो चावल के चावल गए, यानी तंडुल के तंडुल गए, चूहे के चूहे आ गए और सांप का खतरा अलग से है। तो उनके लिए मटके मिट्टी जो मिट्टी के बनते थे वो मटकों में तंडुल यानी चावल रखे जाते थे, दही रखे जाते थे और वो एक के ऊपर एक रख के ऊपर रखे जाते थे। ऐसे बहुत सारे आपने डांस देखे होंगे जब महिलाएं एक के ऊपर एक मटके रख के डांस करती हैं, क्योंकि मटकों को एक के ऊपर एक रखने की कला है, मटका टूटे भी ना और भरा हुआ मटका भारी हो जाता है। तो उसको भंड बोलते थे। भंड माने वस्तुएं होता है वैसे तो, भंड माने वो जो सामान जहां संग्रह करते हैं उसको भंड बोलते हैं, या भंडार गृह बोलते हैं, या भंडागृह बोलते हैं, और उसी को भंडारा भी बोलते हैं कि ये भंडारा है, यानी जिसके पास बहुत सारे खाने के सामान का वस्तुओं की इकट्ठे हों उसको कहते हैं इसके पास तो भंडार है, तो ये भंडारा कर सकता है, ये लोगों को दे भी सकता है, तभी से ये शब्द भंडारा पड़ा हुआ है। और भंड माने बर्तन होता है। आपने एक मूर्ति देखी होगी, एक चित्रकारी देखी होगी, पहले पिछले साल हमने यहाँ कई एक्सपर्ट बुलाए थे, उन्होंने बताया था कि एक औरत बीच में खड़ी हुई है जिसके दाएं बाएं में दो हाथी हैं, वो हाथी अपने सूंड में दो मटके लेके खड़े हुए हैं और उन मटकों में से दाने गिर रहे हैं और वो दाने उस महिला के ऊपर हैं और उसके दाएं बाएं में कमल के फूल और कमल की पंखुड़ियां बनी हुई हैं, पत्तियां बनी हुई हैं। तो कमल के फूल और पत्तियां बताते हैं कि ये बुद्ध के परिवार से, यानी कि धम्मिक परिवार से ये लोग संबंधित हैं। और जो ऊपर से हाथी है, जो हाथी डाले जा रहे हैं, हाथी को बोलते हैं नाग, ये हमारा टोटम रहा है, यानी कि हम नागवंशी रहे हैं। तो नाग माने हाथी होता है, हाथी हमारा टोटम है, हस्ती है, तो वो चिन्ह बताता है कि हमारे नागवंशियों की महिला है। और वो ऊपर से दही डाले जा रहे हैं, धान डाले जा रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास में कितना धान है, लखों धान है, लखों। लख माने वो होता है जो गिने ना जा सके, जो बहुत ज्यादा संख्या में, उसको लख बोला करते थे। कह रहे कितना दही है, कितना धान है, कह रहे लख है, लख, तो लख बोला जाता था। और मैं माने होता है मेरा, यानी कि मेरे पास लखों धान। ऐसी जो लक्ष्मी है, लक्ष्मी है, बाद में लक्ष्मी को लक्ष्मी कर दिया गया। बहुत सारी जगह लक्ष्मी चंद भी बोला जाता है, जहां लक्ष्मी चंद का मतलब है जहां लाखों हैं चांद के समय पूरे, और बहुत सारी जगह लक्ष्मी बाद में बदला गया बोला जाता है। तो लाखों धान वाली महिला, और महिला प्रधान हमारा देश और हमारी सभ्यता रही है, हमारी संस्कृति रही है, तो हम महिला को प्रधान मानते हैं। तो कुछ लोग कहते हैं कि बुद्ध की माता है, तो बुद्ध की माता को सम्मान के रूप में कह सकते हैं, पर सारी माताएं लक्ष्मी हैं, सारी माताओं के घर में धान है, सारी माताएं धान से नहा रही हैं, दही से नहा रही हैं, क्योंकि दही जो है, तंडुल जो है, चावल जो है, वो जीवन है। अगर फसल खराब हो जाती है, बाढ़ में बह जाती है या सही तरह से नहीं पकती है और पूरा दही या धान तंडुल नहीं मिलता है तो भूखा रहना पड़ेगा, क्योंकि पहले तीन फसल होने का रिवाज नहीं था, बहुत ज्यादा दो फसल, पर एक फसल सबसे ज्यादा मुख्य थी जिसको दही बोला करते थे, क्योंकि पूरे दिन बारिश पड़ता था कई कई महीने, उसके बाद में ये दही धान बढ़ता था और ये हम काटते थे। तो ये जितनी लखी महीना है, लक्ष्मी महीना है, ये दही धान से है। बाद में इसको सोने की गिन्नी, सोने की गिन्नी नहीं आई थी उस समय तक, तांबा सबसे पहले आया था और गिन्नी ऐसे नहीं बारिश में हुआ करती थी और गिन्नियों के इतने ज्यादा मोल भाव भी नहीं थे, पर दही का धान का बहुत ज्यादा था। इसलिए जो धन धान्य से भरपूर बोलते हैं, धन धान्य से भरपूर का मतलब है दही धान से, यानी कि ऐसे दानों से जो खाने के दाने हैं और उनके इकट्ठे होने को दही धान या धन धान्य बोला करते थे। पर जो पैसा है, पैसा बहुत बाद में बना है, पैसा को मुद्रा बोला करते थे, और जो वित्त और वित्ती है उसको बोलते थे बौद्धिक संपदा, यानी वित्त जिसको आज हम पैसा बोलते हैं, वित्त मंत्रालय का मतलब, जिसका मतलब पैसे का मंत्रालय बोलते हैं, दरअसल पुराने समय में वित्त का मतलब होता था बुद्धि, यानी जिसके पास बुद्धि है उसको वित्ती या वित्त बोला करते थे। वित्त मंत्री का मतलब है बुद्धि वाला मंत्री बोला करते थे, पैसे वाला नहीं, पैसे को मुद्रा बोला करते थे। वो मुद्रा बहुत बाद में बनी है, बहुत बाद में जाके ये पैसे का, मुद्रे का और सिक्कों का चलन हुआ है, पहले नहीं था।
तो धन तेरस यानी धई तेरस या धान तेरस का संबंध कैसे आज के समय बना और कैसे ये प्रचलित हुआ और कैसे चलता है? जो कहानी है वो ये बताई जाती है कि बुद्ध ने जब अपना घर छोड़ा, घर छोड़ने के बाद में ज्ञान प्राप्त किया तो उनके पिता जो शुद्धोधन थे वो चाहते थे कि हमारा बेटा बुद्ध हो गया है तो घर आए। बुद्ध का मतलब बुझ बुझ का मतलब जो लोगों के सवालों को बुझाता है, जो इतनी जानकारी रखता है कि किसी के भी सवाल का जवाब दे सकता है और लोगों के दुखों के सवालों का जवाब देता है और उनको सुख सिखाता है, उसको बुझ बोलते हैं, उससे बुद्ध बना है। तो इतना बड़ा ज्ञानी हो गया कि सबका जवाब, सवाल का जवाब देता है। तो इतना बड़ा ज्ञानी अगर घर आएगा तो बाप की इज़्ज़त बढ़ेगी, बाप का सीना चौड़ा होगा, परिवार में सबका सीना चौड़ा होगा, देखो हमारा बेटा कैसे आया है। तो हर एक को लालसा रहती है, हमारा बेटा है, पुत्र है, तो आए हमारे घर, उसी का घर है। तो जिस जिसको भी शुद्धोधन ने सिद्धार्थ गौतम के पास यानी बुद्ध के पास, बुद्ध के पास भेजा इनविटेशन के लिए कि जाके खबर करो कि मैंने बुलाया है, वो आने की बजाय बंदा वहीं बुद्ध का शिष्य हो गया और वहीं धम्म को सीखने लगा। वो बड़े परेशान हुए। तो एक कालू दाई, एक कालू दाई करके एक उनका मित्र था जो उसी दिन पैदा हुआ जिस दिन बुद्ध पैदा हुए थे। तो सेम डे पैदा होने से उनमें दोस्ती बड़ी गहरी थी। तो दोस्ती बड़ी गहरी थी तो शुद्धोधन ने कालू दाई से कहा कि कालू दाई, तुम उनके बचपन के दोस्त हो, तुम जाओ और जाके कहना कि मैंने बुलाया है, यहाँ आए। और अगर तुम वहाँ रह भी जाओ, वहाँ जाके धम्म सीखते रहो, तो भी ये कह देना कि मैंने बुलाया है, एक बार ज़रूर चले जाए। तो वो कालूदाई जब वह बुद्ध से मिलने गया, वहाँ जाके बुद्ध की शिक्षा उसने सीखी, देखी, तो वो भी वहीं रह गया। पर उसने बुद्ध को ये कहा कि मैंने शुद्धोधन को ये कहा है और उन्होंने मुझसे ये कहा है कि अगर तुम रह भी जाओ तो भी बुद्ध को कहना कि वो एक बार यहाँ आ जाए, गाँव में आ जाए और कपिल वस्तु में आ जाए। क्योंकि निमंत्रण आया है और बार बार आया है, उसको ठुकरा नहीं सकते, तो इसलिए वो जाने का मन बनाते हैं। तो जाने का मन बनाते हैं तो वत्सावास में कहीं जा नहीं सकते। वत्सावास का नियम है कि बुद्ध और बुद्ध के अनुयायी वर्षावास में, वर्षावास मतलब बरसावास, वर्षा माने जो बा, बारिश बरसती है, पानी बरसता है, उसमें जा नहीं सकते, तो वो नहीं जाते हैं। तो तीन महीने तक वो वहीं रह जाते हैं। तो अश्विन पूर्णिमा तक वहीं रहते हैं। कत्तिक में जा सकते हैं, तीन महीने बाद जा सकते हैं, बारिश बंद हो गई है। तो वो कत्तिक पूर्णिमा के बाद में जब पवारना शुरू हो जाती है, पवारना का मतलब है कि जब उनके जाने का समय आना शुरू हो जाता है, तो वो तैयार होते हैं और निकलते हैं। जहाँ वो रहते हैं राजगीर में, और वहाँ से कपिल वस्तु की जो दूरी है वो चार सौ साढ़े चार सौ किलोमीटर है, पहाड़ों पे जंगल में होते हुए। तो एक दिन में भिक्खु संघ ज्यादा ज्यादा चालीस पचास किलोमीटर चल सकता है पैदल, पैदल के रास्ते हैं। तो वो चलना शुरू करते हैं, तो उनके पास चलने के लिए तेरह दिन है। तो तेरह दिन में वो लगभग चार सौ के आसपास किलोमीटर यात्रा पूरी करके और वहाँ पहुँच जाते हैं। खबर मिल जाती है शुद्धोधन को कि वो आ रहे हैं।
भिक्खु संघ के साथ चलते हैं, संघ के साथ चलते हैं। यानी बुद्ध कभी बिना संघ के चले नहीं। पहली बार अकेले जब चले, जब उनको बुद्धत्व प्राप्त हुआ, ज्ञान प्राप्त हुआ, उसके बाद जब बौद्ध गया में थे, वहाँ से पैदल चले बनारस तक, पहली बार और आखिरी बार पैदल चले। उसके बाद कभी पैदल अकेले नहीं चले, संघ में चले। हमेशा संघ के साथ रहे तो सुरक्षित रहे। तो संघ को लेके जा रहे हैं तो वहाँ पे भंडारा हो रहा है, यानी भंडार गृह बन रहा है, भंड आ रहे हैं, वस्तुएँ आ रही है, सामान आ रही है, खाने के लिए चाहिए उनको। और वहाँ बहुत सारे व्यवस्था करनी है, क्योंकि ठंड का मौसम भी है, बेशक सारे भिक्खु हैं, पर दिन में तो शरीर गर्म रह जाता है, तो रात में उनको कुछ ना कुछ तो चाहिए। वो जंगल में रहते हैं तो जंगल में ऐसे तो रहेंगे नहीं, कोई शरीर लोहे के तो है नहीं, बेशक बुद्ध है और भिक्खु है, पर प्रकृति तो अपना काम करती है, प्रकृति से बड़ा तो कोई है नहीं। तो उन सब के लिए इंतज़ाम करने हैं, अरेंजमेंट करने हैं और उन रास्तों पे उजाला भी करना है। अब पहले बिजली बिजली तो कहीं थी नहीं, और ना ही कोई लड़ी थी, ना ही कोई मोमबत्ती थी। मोम तो था पर बत्ती इतनी ज़्यादा नहीं थी, पर दीपक था, क्योंकि दीपक का जो ज़िक्र आता है वो चौथे बुद्ध के नाम से भी आता है। चौथे जो बुद्ध हैं उनको दीपांकर बोलते हैं, तो दीपांकर के नाम से आता है, दीपनी के नाम से आता है, दीपक के नाम से आता है, दीपा के नाम से आता है, आ, जो अत दीपो भव है उसके नाम से भी आता है। तो दीपक बन चुका था भारत के अंदर, और दीपक की रोशनी चलती थी, उसमें तेल चलता था और बाती जलती थी, और बाती और तेल का ज़िक्र बुद्ध के विनय पीटक में भी बहुत ज़्यादा है। तो वहाँ जो दीपक है, दीपक वहाँ जला रहे हैं क्योंकि वो आ रहे हैं। तो वहाँ चावल जो आया है, नया चावल, नए चावल को देख रहे हैं चेक करके कि कैसा चावल है कैसा नहीं। इकट्ठा तो कर लिया चावल, यानी कि धन धन तेरस पे सारा का सारा भंडार कर लिया, भंडार कर लिया है, तो उसको देख रहे हैं। तो अगले दिन वो तेरस से अगले दिन उसको बना के देखते हैं, उसको काली चौदस बोलते हैं। काली चौदस में शहद डाल के, दूध डाल के और चावल डाल के पका के और उसकी पिंडी बना के चेक करते हैं। और काली चौदस वाले दिन ही उन्होंने दिए जला के देखे हैं रास्तों में कि कहीं बुद्ध को कोई परेशानी तो ना आ जाए। और जो धम्म प्रकाश उत्सव है उसमें वो बुद्ध उनको धम्म देते हैं, तो इसको धम्म प्रकाश उत्सव बोलते हैं। उसके बाद भय दूर करने का दिन आता है जहाँ वो भय दूर करते हैं। फिर गौतम धम्म दिन आता है जिसको आप गोवर्धन बोलते हैं, गौतम धम्म वर्धन गोवर्धन बोलते हैं। ये छठ तक कार्यक्रम चलता है। ऐसा ज़िक्र बार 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 आता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये ज़िक्र ठीक नहीं है, कुछ लोग कहते हैं कि ये बात सही नहीं है। हो सकता है कि ये बात सही नहीं है, किसी की बात को काटना ठीक नहीं है, पर इसके प्रमाण नहीं मिलते कि ये बात ठीक नहीं है। और जो दीपावली है ये ठीक वो शब्द है जैसे बोलते हैं नामावली, जो नामावली होती है या जो जिसको हम बोलते हैं कि ये नियमावली है, यानी नियमों की अवली हो गई या नाम की अवली हो गई, वैसे ही दीप की अवली हो गई। अवली माने होता है माला या पंक्ति, यानी दीपों की माला या पंक्ति। नाम अवली यानी नामावली का मतलब है नाम की माला या पंक्ति, या नियमावली का मतलब है नियम की माला या पंक्ति। तो वैसे ही ये दीपावली, दीप और अवली है। तो ये दीपावली तभी से चली आ रही है, पर बुद्ध के साहित्य में इसको दीपावली कह के या बहुत बड़ा फेस्टिवल कह के ये कहीं है नहीं। पर हमारे सारे फेस्टिवल जितने भी हैं वो सारे के सारे फेस्टिवल जितने भी हैं वो एग्रीकल्चर के ऊपर है। तो एग्रीकल्चर की बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता, क्योंकि धान का जो फेस्टिवल है वो आज भी होता है। आज भी भारत के अंदर जो अलग-अलग धई आते हैं, अलग-अलग ग्रेन्स आते हैं, उनकी आज के दिन में वर्शिपिंग होती है, पूजा होती है, अर्चना होती है, वो रखे जाते हैं। वो हमारा पुराना फेस्टिवल है। इसलिए जो धई तेड़स है, धई माने होता है बहुत तरह के ग्रेन, बहुत तरह के दाने, और तंडुल माने होता है चावल। तो धई तंडुल तेरस, क्योंकि चावल प्रधान है, चावल ज्यादा है, इसलिए धई तंडुल तेरस आज के दिन को बोला जाता है। जो लोग ये कहते हैं कि ये दीपावली बुद्ध के नाम पे नहीं है, तो वो प्रूव करें कि ये किसके नाम पर है, किसके नहीं है। दुनिया के सारे जितने भी शास्त्री हैं, जो शास्त्र करने वाले हैं, वो कहीं तक भी चले जाओ, उनके पास कोई प्रूफ नहीं है। लोग हमसे प्रूफ मांगते हैं क्योंकि हमारे साहित्य को टेढ़ा मेढ़ा किया गया है, हमारी चीजें खत्म की गई हैं, पर हमारी कल्चर खत्म नहीं कर सकते। आखिर जो दीपक है वो हमारा है, जो चावल है वो हमारे हैं, जो तंडुल है वो हमारे हैं, जो भय दूर करने की जो प्रक्रिया है वो हमारी है, जो धम्म का प्रकाश है वो हमारा है, जो गौ से जितने शब्द हैं वो गौतम से बने हुए हैं। एक एक चीज हमारी बोलती है कि ये हमारी कल्चर है, हमारी परेशानी है, हमारी हमारी सब चीज है। और जो लोग अपना दावा करते हैं उनकी ये चीज दूर दूर तक है नहीं। इसलिए दिक्कत आती है और लोगों को समझने में कठिनाई महसूस होती है, क्योंकि अपनी चीज को छोड़ना बड़ा आसान है, पर उसको पुनः प्राप्त करना थोड़ा मुश्किल काम है। कई बार लोग उसके रेफरेंस मांगते हैं, पर अपने रेफरेंस देने की बजाय दूसरों के रेफरेंस मांगना सीखना चाहिए। किसी के पास रेफरेंस नहीं मिलेंगे, आपके पास तो बहुत रेफरेंस हैं जो लगातार लगातार आ रहे हैं। तो ये धनतेरस की हमारी पूरी कहानी है। कल काली चौदस आएगी, कल धान बनाएंगे, बना के उसके लड्डू बनाएंगे, लड्डू बना के दिए जलाएंगे, दिए जला के रास्ते करेंगे, दीपावली करेंगे, और परसों को धम्म प्रकाश फैलेगा चारों तरफ। ऐसा प्रकाश फैलाएंगे बुद्ध के, फिर आपका सारा अंधियारा हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। और फिर आपको भय दूर करेंगे, भय दूर दर्शन कर, करना सिखाएंगे, और फिर आपका गोवर्धन आएगा, यानी गौतम धम्म वर्धन डे आएगा। और छठ के बाद में वो सब चले जाते हैं जब महिलाएं हमारी उनको खाना और पीना पानी वगैरह देती हैं। ये कार्यक्रम लगातार साल दर साल चलता रहता है और ये बड़ा होता जाता है, बड़ा होता जाता है।
पर भारत के सारे हिस्सों में नहीं मनाई जाता ये दीपावली। क्यों नहीं मनाई जाती? क्योंकि धान के आने का टाइम भारत के जो साउथ के कंट्री, जो साउथ के स्टेट हैं उनमें अलग है, उनका मौसम अलग है, वहाँ धान अभी नहीं आया है, वहाँ बाद में आएगा, यहाँ पहले आ गया है क्योंकि यहाँ हवाएँ सूखने लगी हैं, यहाँ पानी देर से आता है और, और जल्दी चला जाता है, वहाँ पानी जल्दी आता है और पानी देर से जाता है, इसलिए धान देर से पकता है। वहाँ धान तो वहाँ भी होता है पर वहाँ का टाइम अलग है, इसलिए उनका धान का फेस्टिवल नहीं है। हमारे यहाँ ये दही का फेस्टिवल होता है जो इस साइड में होता है। ये कल्चरल चीजें लगातार लगातार अगर थोड़ा सा भी सोचेंगे तो हमको पता चल जाता है कि ये कैसे काम करती हैं, कैसे नहीं करती हैं। इसलिए दीपावली के लिए हम ये बोलते हैं बार बार, आपको ये नहीं कह रहे हैं कि आप दीपावली मनाएँ, आपको ये भी नहीं कह रहे हैं कि आपको पटाखे चलाएँ, क्योंकि पटाखे चलाने का चलन कहाँ स्टार्ट हुआ, कैसे हुआ, किसने किया पता नहीं। आपको ये भी नहीं कह रहे हैं कि आप नए कपड़े पहने, आप बहुत पैसा खर्च करें, आप दुनिया भर के तामझाम करें, और ये जो चीज़ें आज के समय चल रही हैं और जो बनावटी चीज़ें हैं ये सब इसमें डाल के और इसको कमर्शलाइज किया गया है, तो आप इसमें अपना धन बर्बाद करें। अगर आपको धन पैदा होता है इससे और बेचने से कुछ मिलता है, व्यापार करने से मिलता है, तो आप करें, आपके लिए बहुत अच्छी दिवाली है। पर आपका पैसा अगर इसमें जाता है तो पैसे को रोक के रखें और जब जरूरत हो तब इसे ठीक है। क्योंकि बाबा साहब Ambedkar ने सारे फेस्टिवल को देखा, सारे फेस्टिवल का धन किया और लास्ट में उन्होंने ये पाया कि हर फेस्टिवल में हमारा नुकसान हो रहा है। तो बेशक हमारा फेस्टिवल है, बेशक हमारे उत्सव है, बेशक हमारी कल्चर है, पर वो मोड़ दी गई है, तोड़ दी गई है, लपेट दी गई है, वो पूरी की पूरी तरह से डेट्रॉइट की गई है, विविध की, की गई है, खराब की गई है, और खराब चीज हमारे लिए नुकसानदायक है, इसलिए उसको छोड़ देना चाहिए। तो बाबा साहब के आदेश अनुसार बहुत लोगों ने छोड़ दिया, और छोड़ने का राइट जो तरीका था बिल्कुल सही था, क्योंकि हमारे पास कल्चर डेवलप करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर हम सब लोग इकट्ठे रहेंगे और संग में रहेंगे तो हर कल्चर को हम खींच के ले आएँगे, हर कल्चर को ठीक कर देंगे, हर नई कल्चर को बना लेंगे, नया उत्सव बना लेंगे, नई चीजें बना लेंगे, नए खुशी के साधन बना लेंगे। पर मायूस होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि है हमारा ही, पर अगर हमें नुकसान देता है तो हमारा कैसा। ये ठीक ऐसा है कि भाई हमारा है पर हमें ही मारे, शराब पिए, जुआ खेले तो काय का भाई है, फिर तो वो वमन हो गया। तो वैसे ही ये सारे के सारे फेस्टिवल जो हमें नुकसान देते हैं ये हमारे लिए खराब हो गए। तो बाबा साहब ने इन सबको मना कर दिया कि इन सबको नहीं मनाना है। पर अगर आप इससे कुछ कमा सकते हैं, आप इससे कुछ फायदा उठा सकते हैं, आप इससे कुछ अर्न कर सकते हैं, आप पहले वाली स्थिति में इसको लेके आ सकते हैं, इसको समझ सकते हैं, इसको समझा सकते हैं, इसको जान सकते हैं, तो ये फिर वापस आपके पास आने शुरू हो जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। जैसे भारत के सारे मंदिर बौद्धों के हैं, पर अभी तो मंदिरों में पिटाई होती है, क्योंकि आप जाओगे तो आप पहचान लोगे कि ये आपका मंदिर है, इसलिए आपको घुसने नहीं देते, क्योंकि आपका मंदिर है, आप अपने बुद्ध को पहचान लोगे, आप अपने वहां पे सारे चिन्ह पहचान लोगे, मंदिर तो होते ही आपके हैं। तो इसलिए जब भी आप उसमें जाओगे तो आपकी पिटाई होगी, आपको आने नहीं देंगे, क्योंकि आप उसके मालिक हो। पर जहां पिटाई होती है वहां जाने की जरूरत ही क्या है? तो बुद्ध विहार बना लो, तो Ambedkar भवन बना लो, तो कबीर भवन बना लो। जहां लोग जाते हैं वो जगह मंदिर है। खाली भवन को, खाली ईंटों को मंदिर नहीं बोलते। खाली ईंटें खाली तो खंडर होते हैं, मंदिर नहीं होते हैं। इसलिए जहां हम रहेंगे, जहां संघ रहेगा, सभ्यता वहां से आरंभ होगी। इसलिए कहते हैं कि संघ हमको क्यों जरूरी है, क्योंकि बुद्ध से सीखना चाहिए कि जहां बुद्ध खड़े होते थे संघ वहां से शुरू होता था, क्योंकि संघ उनके साथ रहता था। इसलिए भिक्खु संघ में हमेशा उनकी बातें एक से लेकर दो तक चली जाती थी। वैसे ही जहां हमारा संघ होगा, जहां समण संघ होगा, वहां सारे मंदिर भी होंगे, वहां सारी कल्चर भी होगी, वहां सारी दीपावली भी होगी, वहां धनतेरस भी होगी, वहां ईद भी होगी, वहां पे 26 नवंबर भी होगी, वहां 26 जनवरी भी होगी, वहां 14 अप्रैल भी होगा। और जहां संघ नहीं होगा, आप कुछ भी कर लेना, आपके पास कितना पैसा हो वो सब चला जाएगा, सारे फेस्टिवल चले जाएंगे। जैसे पहले सारे फेस्टिवल चले गए, सारे पैसे चले गए और हम भूखे नंगे हो गए बिना संघ के, वैसे ही फिर हो जाएंगे। इसलिए उत्सवों की चिंता नहीं करनी है, किसी भी बात की चिंता नहीं करनी है। चिंता सिर्फ इस बात की करनी है कि हम असंगी हैं या संगी हैं। अगर हम संगी हैं तो हमारे अच्छे दिन आने शुरू, और अगर हम संगी नहीं असंगी हैं तो हमारे और बुरे दिन आने की तैयारी शुरू। समझना आपको है, करना आपको है कि आपको सुखी रहना है या आपको दुखी रहना है, आपको संगी रहना है या आपको असंगी रहना है, निर्णय आपका। और सब कुछ आपके बच्चों की फ्यूचर पर डिपेंड करता है, आपका एक निर्णय कि आप कौन सा निर्णय लेते हैं। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranang gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranang gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranang gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saranang gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranang gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranang gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranang gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranang gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranang gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.